Good evening to all, सभी को नमस्कार। आज के इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं Fetus in utero. बच्चों हेडिंग डालिएगा Fetus in utero, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस Fetus in utero के अंदर सबसे पहले लाई के बारे में पढ़ेंगे। लाई क्या है, प्रेजेंटेशन क्या है, प्रेजेंटेशन क्या है, प्रेजेंटिंग पार्ट क्या है, प्रेजेंटिंग पार्ट। उसके बाद में पढ़ेंगे एटीट्यूड के बारे में, एटीट्यूड के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद में पढ़ेंगे डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर के बारे में बात करेंगे। तो Fetus in utero मतलब यूट्रस के अंदर फीटस की क्या कंडीशन है, क्या लोकेशन है, क्या प्रेजेंटेशन है, क्या लाई है, क्या एटीट्यूड है, कौन सा डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर पार्ट है, उसके बारे में बात करेंगे। बच्चों आपको इमेज के अंदर भी देखने को मिल रहा है कि ड्यूरिंग द गेस्टेशनल एज जो बच्चा है माता के गर्भ के अंदर रहता है, यूट्रस के अंदर रहता है, जैसे ही एंगेजिंग होता है, टर्म कंडीशन के अंदर बच्चा की डिलीवरी होने वाली होती है, उस कंडीशन में यूट्रस या पेल्विक ब्रिम के अंदर जब बच्चा आता है तो क्या कंडीशन होती है, उसका प्रेजेंटेशन क्या है, प्रेजेंटिंग पार्ट क्या है, डिनोमिनेटर क्या है, उसका लाई क्या है, किस प्रकार से क्या होता है, उसके बारे में बात करेंगे। तो आप Fetus in utero के बारे में आप क्या-क्या पढ़ेंगे आज, lie, presentation, presenting part, attitude और डिनोमिनेटर के बारे में। करें स्टार्ट, देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं, हेडिंग डालिएगा बच्चों, Fetus in utero. हिंदी के अंदर भी मैंने पीडीएफ बच्चों दिया हुआ है, हिंदी के अंदर भी नीचे पीडीएफ है, उसको हिंदी में जिसको पढ़ना है हिंदी में पढ़ सकते हैं, जिसको इंग्लिश में पढ़ना है इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। देखिएगा, सबसे पहले लाई का डेफिनेशन के बारे में बात करते हैं। Lie, the relationship of the long axis of the fetus to long axis of the mother. Mother और फीटस के बीच में रिलेशनशिप के बारे में बात हुई है, लॉन्ग एक्सिस के बारे में। जैसे ये क्या है, मदर है, इसके अंदर फीटस की कंडीशन क्या है, तो लॉन्ग एक्सिस के अंदर क्या रिलेशनशिप है, ध्यान रखना। The relationship of the long axis of the mother और long axis of the fetus to the long axis of the mother is known as the lie. Lie के अंदर आपको ध्यान रखना है कि मदर और फीटस का लॉन्ग एक्सिस का रिलेशनशिप कैसा है।
बच्चा गर्भ के अंदर है तो कैसा है, नीचे एंगेजिंग हो रहा है तो किस टाइप से आ रहा है। इसके अंदर बच्चों सबसे पहले ध्यान रखना है कि लाई के बारे में तीन प्रकार की लाई होती है। एक तो लॉन्गिट्यूडिनल लाई, एक होती है ट्रांसवर्स लाई, एक होता है ऑब्लिक लाई। तो इस प्रकार से आपको इस नाम से ही यह प्रतीत होता है कि long axis of the fetus to the long axis of the mother का रिलेशनशिप के बारे में बात हो रहा है। यदि मैं कहूं कि ये वाली बच्चों लाइन है, इस प्रकार से है, बच्चा मदर के इस प्रकार से ऊपर से नीचे है, ये कपाल है, ये क्या है, कपाल है, ये क्या है, पैर है, पैर तो इस प्रकार से रहता है। तो इस प्रकार से कपाल नीचे की तरफ है और इस प्रकार से लॉन्ग एक्सिस है, लॉन्गिट्यूडिनल होगा। यदि मैं कहूं कि ट्रांसवर्स के अंदर तो ऐसा होगा, आड़ा होगा, ऑब्लिक के अंदर बच्चा इस प्रकार से होगा। तीनों के बारे में फर्क महसूस हो रहा है आपको। एक बच्चा होगा इस प्रकार से, एक होगा ऐसे, एक होगा ऐसे। इस प्रकार से यूट्रस के अंदर देखने को मिलती है कंडीशन लाई के अंदर। सबसे पहले लाई के बारे में बात करते हैं। लॉन्गिट्यूडिनल लाई जिसको 99.5% होता है बच्चों, इंपॉर्टेंट है, एक कॉमनेस्ट टाइप का होता है बच्चों, ध्यान रखिएगा। एग्जाम के अंदर आती है कि सबसे कॉमनेस्ट जो लाई है वो प्रेजेंट होती है लॉन्गिट्यूडिनल लाई। मोस्टली बच्चों का जब जन्म होता है उस कंडीशन में लॉन्गिट्यूडिनल लाई होती है। Long axis of the fetus is parallel, समांतरण है ना, समांतरण to the long axis of the mother, मतलब मदर इस प्रकार से है जिसके अंदर ये खड़ी है, मान लीजिए मदर है, इनके अंदर फीटस के बारे में बात करें इस प्रकार से है, गर्भ के अंदर इस प्रकार से है, ये कपाल है तो लॉन्ग एक्सिस है, लॉन्गिट्यूडिनल लाई कहा जाता है। दूसरा है transverse lie, presentation in which the long axis of the fetus is crosswise to the mother, to that the of mother, crosswise है इस प्रकार से, मदर इस प्रकार से है और बच्चा का कंडीशन क्या है, ये है, इस प्रकार से है, ये आड़ा है जिसको बोलते हैं ट्रांसवर्स लाई। उसके बाद में oblique presentation in which the long axis of the fetus is oblique to the to that of the mother, oblique है। अब ये डायामीटर इस प्रकार से जिसके अंदर क्या है, बच्चे की कंडीशन ये है, इस प्रकार से है ऑब्लिक डायामीटर। तो इस प्रकार से लाई के बारे में बच्चों आपको ये ध्यान रखना है। देखिएगा इस इमेज के अंदर आपको देखने को मिल रहा है, इस इमेज के द्वारा आप ये प्रतीत कर सकते हैं कि ये वाला बच्चों है, ये लॉन्गिट्यूडाइनल है, ये है लॉन्गिट्यूडिनल, लॉन्गिट्यूडाइनल। बच्चे का कपाल है वो नीचे की तरफ है, मोस्ट कॉमनेस्ट है, मोस्ट कॉमन जो लाई है वो लॉन्गिट्यूडाइनल है, 99.5% होती है। उसके बाद में बच्चों ये भी थोड़ा है लॉन्गिट्यूडाइनल के अंदर ही रहेगा, बच्चा घूम जाएगा, एमनियोटिक फ्लूइड है उसके अंदर घूम जाएगा। अब देखिएगा बच्चों, ये देखो थोड़ा ज्यादा है, इस प्रकार से है, ये ऑब्लिक हो गया। उसके बाद में ये ट्रांसवर्स हो गया बच्चों, देखो ये यूट्रस है और उसके बाद में बच्चा क्या है, इस प्रकार से मुड़ा हुआ है। कई बार डिलीवरी होती है उस टाइम में जो एग्जामिनेशन करते हैं, एग्जामिनेशन करने में डॉक्टर क्या बोलते हैं, बच्चा तो उल्टा है, ये है उल्टा बच्चा, है ना, इस प्रकार से बच्चा उल्टा होता है, घुमा घुमा हुआ है, है ना। तो देखिएगा लाई जिसके अंदर relationship of the long axis of the mother and long axis of the foetus, इन दोनों का लॉन्ग एक्सिस के बीच में क्या रिलेशनशिप है, ये है बच्चों आपका लॉन्गिट्यूडाइनल, ये है ऑब्लिक और ये है ट्रांसवर्स लाई। आपको समझ में आया? ये इतनी बातें बच्चों आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। नेक्स्ट बात करते हैं लाई के बाद में प्रेजेंटेशन। हेडिंग डालिएगा प्रेजेंटेशन के बारे में। प्रेजेंटेशन के बारे में बच्चों आप जानते हैं, प्रेजेंटेशन का मतलब ये हुआ कि which part of the fetus, which part of the fetus, fetus का कौन सा पार्ट यूट्रस के लोअर पोल के अंदर प्रेजेंट है, क्या कहा जाता है, प्रेजेंटेशन कहा जाता है। The part of the fetus, fetus का एक पार्ट विच ऑक्यूपाइज, ऑक्यूपाइज भरा हुआ होता है the lower lobe, lower lobe के अंदर ऑफ द यूट्रस या पेल्विक ब्रिम। मैं कहूँ कि पेल्विक ब्रिम है, जब एंगेजिंग होता है, जब टर्म कंडीशन के अंदर डिलीवरी होने वाली होती है, तो बच्चे का कौन सा पार्ट पेल्विक ब्रिम के अंदर है, लोअर पोल के अंदर है, क्या कहलाता है, प्रेजेंटेशन कहलाता है। बच्चों इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन के बारे में ध्यान रखना। The part of the fetus felt in the examine, uh, examining finger during the vaginal या रेक्टल एग्जामिनेशन they are. जब, uh, एंगेजिंग कंडीशन होती है, जब हल्का हल्का दर्द स्टार्ट होता है, तब उस कंडीशन में क्या करते हैं, एग्जामिनेशन करते हैं, फिंगर अंदर डालते हैं और वहाँ से देखते हैं कि कौन सा पार्ट्स है, है ना। तो यदि मैं कहूँ कि हेड है तो इस प्रकार से हेड देखने को मिलेगा, हेड टकराएगा फिंगर को। यदि ब्रीच प्रेजेंटेशन है तो बटेक्स देखने को मिलेगा, यदि शोल्डर है तो क्या है, कंधा देखने को मिलेगा। इस प्रकार से अलग अलग प्रेजेंटेशन है। तो पेल्विक ब्रिम है या lower pole of the uterus के अंदर कौन सा पार्ट फीटस का प्रेजेंट है, क्या कहा जाता है, प्रेजेंटेशन कहा जाता है। मोस्ट कॉमन प्रेजेंटेशन होता है वो सेफेलिक होता है बच्चों, इंपॉर्टेंट है ये, क्वेश्चन मार्क्स लगा दीजिएगा। सेफेलिक प्रेजेंटेशन 96.5 परसेंट होता है, ध्यान रखना है। उसके बाद में ब्रीच प्रेजेंटेशन तीन परसेंट होता है और ब्रीच प्रेजेंटेशन का दूसरा नाम है पोडेलिक प्रेजेंटेशन, ये भी ध्यान रखना है बच्चों, दूसरा नाम भी ध्यान रखना है पोडोलिक प्रेजेंटेशन या ब्रीच प्रेजेंटेशन, जिसके अंतर्गत क्या बात सबसे पहले कौन सा ऑर्गन लोअर पोल के अंदर देखने को मिलेगा, बटेक्स। इसके अंदर बच्चों क्या देखने को मिलेगा, head. Shoulder presentation zero zero point five percent देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से बच्चों ध्यान रखना है, परसेंटेज ध्यान रखना है, कौन सा प्रेजेंटेशन है ये भी ध्यान रखना है। मोस्ट कॉमनली तीन प्रेजेंटेशन होते हैं जिसमें सेफेलिक, ब्रिक, ब्रिस और शोल्डर प्रेजेंटेशन। उसके बाद में एक कंपाउंड प्रेजेंटेशन भी यहां पे लिखा हुआ है, fetal position in which the pro pro left limb in along side to main presenting part या if the presenting more than one part of the fetus. Fetus का एक या एक से ज्यादा पार्ट्स देखने को मिलता है प्रेजेंटेशन के अंदर, जिसको बोलते हैं कंपाउंड प्रेजेंटेशन कहा जाता है। परंतु बच्चों आपको ये तीन ध्यान रखना है, एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर। अब ये आपको ये मालूम पड़ गया कि कौन सा प्रेजेंटेशन है। सेफेलिक प्रेजेंटेशन है, हेड बार दे, हेड देखने को मिलेगा। यदि ब्रीच प्रेजेंटेशन है, बटेक्स देखने को मिलेगा। शोल्डर प्रेजेंटेशन है, कंधा देखने को मिलेगा। अंडरस्टैंड? प्रेजेंटेशन का डेफिनेशन कितने होते हैं, कितने कितने परसेंटेज है, किसका क्या दूसरा नाम है, ये इतनी बात है बच्चों आपको याद रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं प्रेजेंटिंग पार्ट। अब देखिएगा प्रेजेंटेशन के बारे में बच्चों मैंने आपको बताया, प्रेजेंटेशन वह पार्ट जो फीटस का कौन सा पार्ट पेल्विक ब्रिम या लोअर पोल ऑफ यूट्रस के अंदर दिखाई देता है, प्रेजेंटेशन कहते हैं। प्रेजेंटेशन प्रेजेंटिंग पार्ट के बारे में बात करते हैं। अरे भाई प्रेजेंटेशन सेफेलिक प्रेजेंटेशन है, परंतु सेफेलिक प्रेजेंटेशन के अंदर प्रेजेंटिंग पार्ट कौन सा है? ब्रीच प्रेजेंटेशन है तो उसका प्रेजेंटिंग पार्ट क्या है?
Presenting part का मतलब क्या हुआ? The part of the presentation which overlies the internal os felt by the examiner finger. मैं कहूं कि यदि सेफेलिक प्रेजेंटेशन है, ये तो मोस्ट कॉमन होता है, इसका मतलब है कपाल बाहर आएगा, कपाल देखने को मिलेगा जब फिंगर एग्जामिनेशन करेंगे तब। तो इस कंडीशन में प्रेजेंटिंग पार्ट क्या होगा? जैसे वर्टेक्स प्रेजेंटेशन मोस्ट कॉमन होता है, 96% होता है बच्चों, ध्यान रखना। जैसे कपाल के अंदर जो फिटल स्कल है, इसके अंदर तीन प्रेजेंटेशन मैंने आपको प्रेजेंटिंग पार्ट बताए थे, फिटल स्कल के प्रेजेंटेशन के अंदर बताए थे आपको कि एक तो था वर्टेक्स, एक है ब्रो और एक है फेस। वर्टेक्स कहां से कहां, ब्रो कहां से कहां और फेस कहां से कहां था, वो मैंने आपको प्रीवियस क्लास के अंदर बता दिया है। तो सेपेलिक प्रेजेंटेशन है तो उस कंडीशन में वर्टेक्स प्रेजेंटेशन देखने को मिल सकता है, ब्रो प्रेजेंटेशन देखने को मिलता है, फेस प्रेजेंटेशन देखने को मिलता है, सॉरी presenting पार्ट देखने को मिल सकता है। परंतु इन तीनों presenting पार्ट के अंदर मोस्ट कॉमन के बारे में बात करते हैं तो कौन सा होगा? वर्टेक्स presenting पार्ट देखने को मिलेगा। किसके अंदर? सेफेलिक प्रेजेंटेशन के अंदर। तो presenting पार्ट का मतलब क्या हुआ कि जो प्रेजेंटेशन है उस प्रेजेंटेशन का कौन सा पार्ट देखने को मिलता है। प्रेजेंटेशन है सेफेलिक, तो ऐसी कंडीशन में वर्टेक्स, ब्रो और फेस प्रेजेंटेशन देखने को मिलेगा। मोस्ट कॉमनली प्रेजेंटेशन कौन सा है, presenting पार्ट कौन सा है? वर्टेक्स। यदि बात करते हैं ब्रीच प्रेजेंटेशन है तो presenting पार्ट क्या होगा? Only buttocks called complete. Only buttocks है तो कॉल्ड बोलेंगे कंप्लीट। यदि बात करते हैं बटेक्स एंड फीट है तो कॉल्ड फ्रैंक ब्रीच प्रेजेंटेशन, और यदि ओनली फिट है तो कॉल्ड फुटलिंग प्रेजेंटेशन। इस प्रकार से बच्चों ध्यान रखना है, ब्रीच प्रेजेंटेशन जिसके अंदर बटेक्स देखने को मिलेगा, ब्रीच या पोडोलिक प्रेजेंटेशन जिसके अंदर presenting पार्ट क्या क्या देखने को मिलेंगे। यदि क्या देखने को मिल रहा है, बटेक्स देखने को मिल रहा है, जिसको बोलते हैं कॉल्ड कंप्लीट प्रेजेंटेशन कहा जाता है, बटेक्स पूरा देखने को मिल रहा है। उसके बाद में बटेक्स एंड फिट है, ये presenting पार्ट है, बटेक्स भी है, फिट भी है, पैर भी है, देखने को मिल रहा है, तो उसको बोलते हैं called frank breech presentation, frank breech presentation. और उसके बाद में ओनली फिट है, ओनली पैर देखने को मिलता है, तो कॉल्ड फुटलिंग प्रेजेंटेशन। तो इस प्रकार से ब्रीच प्रेजेंटेशन है, उसके अंदर presenting पार्ट क्या है, बटेक्स है, फिट है, ये देखने को मिलेगा।
उसके बाद में शोल्डर है 0.5 परसेंट है, आर्म, शोल्डर एंड ट्रंक, है ना, ये तीनों में से कोई भी देखने को मिल सकता है यदि शोल्डर प्रेजेंटेशन है तो। प्रेजेंटिंग पार्ट आर्म हो सकता है, शोल्डर हो सकता है, ट्रंक हो सकता है। आ गया बच्चों प्रेजेंटिंग पार्ट के बारे में समझ में, मतलब प्रेजेंटेशन है तो उस प्रेजेंटेशन का कौन सा पार्ट देखने को मिलेगा। सेफेलिक है तो वर्टेक्स, ब्रो और फेस प्रेजेंटेशन होगा। ब्रिज है तो वर्टेक्स है और फिट है, ये देखने को मिलेगा। शोल्डर है तो आर्म, शोल्डर और ट्रंक देखने को मिलेगा। ये है presenting part. Understand. Next बात करते हैं एटीट्यूड। एटीट्यूड के बारे में बच्चों मैंने आपको बताया था, a relationship of the fetal part to one another. Attitude के अंदर दो प्रकार के एटीट्यूड होते हैं बच्चों, ध्यान रखना। Relationship of the fetal part to one another. Fetus का जो फिटस है उसके बॉडी के एक दूसरे से क्या रिलेशनशिप है, एटीट्यूड कहा जाता है, जिसमें flexion, universal attitude is generalised flexed, है ना, यूनिवर्सल होता है, फ्लेक्स्ड होता है। जब बच्चा एंगेजिंग होता है, नीचे की तरफ आता है तो बच्चा इस प्रकार से गोल होता है, नहीं है। दूसरा है एक्सटेंशन एंड न्यूट्रल। एक्सटेंशन मतलब इस प्रकार से ज्यादा मुड़ा हुआ। देखिएगा, मैं थोड़ा इमेज के अंदर आपको दिखा देता हूं। देखिएगा, एक्सटेंशन और फ्लेक्शन के बारे में बात करते हैं। देखिएगा, ये इमेज आपको ये शो करेगी आपको फ्लेक्शन और एक्सटेंशन के बारे में। जैसे बच्चे का इस प्रकार से एंगेजिंग हो रहा है तो बच्चा देखो पूरा पूरा बॉडी के पार्ट से इस प्रकार से है, जैसे इस प्रकार से है, बॉडी के पार्ट से है, नजदीक पार्ट्स में फैला हुआ नहीं है, उसको बोलते हैं फ्लेक्शन। उसके बाद में ये है देखो एक्सटेंशन, ये है एक्सटेंशन। एक्सटेंशन का मतलब क्या है, ये बॉडी का पार्ट क्या हो रहा है, इसके पास में होना चाहिए ना, ये देखो इस प्रकार से हो गया, इस प्रकार से हो गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से एक्सटेंशन और फ्लेक्शन ये दोनों एटीट्यूड होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, एटीट्यूड हो गया। उसके बाद में Denominator, देखिएगा Denominator के बारे में बात करते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या होता है denominator? It is the bony fixed point of the presenting part. Presenting part है उसका बोनी फिक्स्ड पार्ट है, कौन सी बोन है presenting पार्ट का, कौन सा बोन है, which make relation with the various quadrant of the maternal pelvis.
जो मैटरनल पेल्विक का एक रिलेशनशिप बनाता है, कौन सी हड्डी दिखने को मिलती है, Denominator कहा जाता है। presenting part के अंदर कौन सी बोन देखने को मिलती है, वो क्या है, Denominator है। Following are the denominator are of different presentation. अलग अलग प्रकार के प्रेजेंटेशन होता है। जैसे मैं कहूं ये है बच्चों presenting part है, प्रेजेंटेशन के अंदर presenting part है। यदि वर्टेक्स presenting part है तो वर्टेक्स है, ऑक्सीपिट देखने को मिलेगा, ऑक्सीपिट, ऑक्सीपिटल वाला एरिया देखने को मिलेगा। यदि फेस है तो मेंटम होगा, मेंटम वाला पोर्शन देखने को मिलेगा। यदि ब्रो है तो फ्रंटल इमिनेंस देखने को मिलेगा, फ्रंटल इमिनेंस। ब्रिस है तो सेक्रम देखने को मिलेगा, Denominator. और शोल्डर है तो एक्रो, एक्रोमियन प्रोसेस देखने को मिलेगा। मेरे कहने का मतलब यह हुआ, Denominator एक बोनी फिक्स्ड पार्ट होता है। जिस प्रकार से presenting part होता है उसके अकॉर्डिंग बोनी फिक्स्ड पार्ट देखने को मिलेगा, वर्टेक्स, फेस, ब्रो, ब्रिस और शोल्डर। अरे शोल्डर है तो इसका Denominator पोर्शन क्या होगा, एक्रोमियल प्रोसेस है। ब्रीच प्रेजेंटेशन है तो क्या होगा, सेक्रम होगा। तो इस प्रकार से यह भी ध्यान रखना एग्जाम के अंदर आता है कि सेक्रम वाला पोर्शन देखने को मिला है, बोनी प्रोमिनेंट है, तो कौन सा प्रेजेंटेशन पार्ट होगा या कौन सा प्रेजेंटेशन होगा, ब्रीच होगा। यदि बात करते हैं ब्रीच प्रेजेंटेशन के अंदर कौन सा बोनी पार्ट देखने को मिलेगा, कौन सा Denominator होगा, ब्रीच प्रेजेंटेशन के अंदर कौन सा Denominator होगा, तो सेक्रम। वर्टेक्स है तो कौन सा Denominator होगा, ऑक्सीपुट। इस प्रकार से क्वेश्चन एग्जाम के अंदर देखने को मिलते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये था आपके आज के इस वीडियो के अंदर Fetus in utero, जिसके अंदर lie, presentation, presenting part, attitude और Denominator. ठीक है, इस प्रकार से ये सब अलग-अलग प्रकार के हैं, ये मैंने आपको बता दिया है। इन हिंदी के अंदर भी मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया हुआ हूं, आप देख सकते हैं। पीडीएफ बच्चों मैंने आपको ग्रुप के अंदर भेज दिया हूं, एप्लीकेशन के अंदर भी पीडीएफ ऑलरेडी अपलोड है, वहां से भी आप देख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही, धन्यवाद।